अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। प्यारे बच्चों, हम अपने अतराफ़ में हमारे आसपास बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, जैसे घर, पेड़ पौधे, जानवर, इंसान, चरिंद परिंद वगैरह। प्यारे बच्चों, अभी मैं आपको एक तस्वीर दिखाऊंगी। इस तस्वीर में देखिए कि हमें क्या क्या दिखाई दे रहा है। इस तस्वीर में हमें बड़ी बड़ी इमारतें, चौड़ी सड़कें, गाड़ियों की रेल पेल दिखाई दे रही है। इन ऊंची ऊंची इमारतों से हमें पता चलता है कि ये शहर का मंजर है। इसी तरह बच्चों, इस तस्वीर में हमें कच्चे मकान, बैलगाड़ियाँ, सिरों पर पानी के मटके लाती हुई औरतें दिखाई दे रही है। साथ ही हमें मुर्गी, बकरियाँ, बैल जैसे जानवर भी दिखाई दे रहे हैं। प्यारे बच्चों, ये सारी चीज़ें हमें किसी गांव के मंजर की तस्वीर कशी कर रही हैं। अच्छा बच्चों, अगर हम इस तस्वीर का मुशाहिदा करें तो हमें जंगल का मंजर दिखाई दे रहा है। बच्चों, जंगल जंगल का नाम सुनते ही हमारे जहनों में बहुत सारे जंगली जानवर, बड़े बड़े दरख्तों का घनापन दिखाई देता है। बच्चों, जैसा हम जानते हैं कि जंगल में बहुत सारे जंगली जानवर रहते हैं, जिसमें कुछ सब्ज़ खोर जानवर रहते हैं। सब्ज़ खोर जानवर यानी जो दरख्तों के फूल पत्ते खाकर अपना पेट भरते हैं, जैसे हाथी, जिराफ, हिरन वगैरह। इसी तरह बच्चों, जंगल में कुछ गोश्त खोर जानवर भी होते हैं जो अपना शिकार खुद करके खाते हैं, जैसे शेर जो कि जंगल का राजा होता है। इसी तरह बच्चों, भेड़िया जिसे मराठी में लांडगा भी कहते हैं। प्यारे बच्चों, भेड़िया वो वाहिद जानवर है जो इतनी ताकत रखता है कि इसकी तेज़ तरीन आंखें किसी का ताक़ुब करके इस पर फुर्ती से छलांग लगाए और उसे मार डाले। प्यारे बच्चों, भेड़िया कभी मुर्दार नहीं खाता और वो हमेशा अपने ख़ानदान वालों का फर्मा बरदार होता है। इसी तरह आज हम जो कहानी पढ़ने वाले हैं वो हमारी जमात पंजुम की मराठी मजमून का सबक नंबर ग्यारह, हत्ती आणि लांडगा यानी हाथी और भेड़िया, ये कहानी पढ़ेंगे।